नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल. बहुत दिन बाद ट्यूटोरियल दे रहा है, तो छोटा सा एक प्रॉब्लम है, वो उनके लिए एक्चुअली हमको मैसेज किया है, तो वो प्रॉब्लम लेके थोड़ा सा बातचीत करते हैं। जब लोग karaoke में गाना गाते हैं, karaoke वर्डिंग जो होता है, वर्डिंग देख के गाना गा, गाना गाना पड़ता है। बेसिकली जिसका पास लिखा हुआ नहीं है, डायरी में लिखा हुआ नहीं है, तो karaoke देख के उसका जो वर्डिंग है वो देख के करना पड़ता है। मगर Cubase में अगर आप Cubase 5 बोलो, Cubase 10 बोलो, कोई भी आ, आप बहुत आसानी से कर सकते हो और इसमें लिरिक्स भी आप देख पाओगे और आ, सब कुछ ठीक रिकॉर्डिंग भी कर सकते हो। तो देखते हैं कैसे करते हैं। जैसे कि हम इधर एक सर्च किया है किशोर कुमार karaoke बोल के, तो एक गाना हम हमारा सामने आया है, ओ मेरे दिल के चैन। तो ये हम डाउनलोड करना चाहते हैं। तो इसको डाउनलोड करने के लिए यूट्यूब डाउनलोडर नॉर्मली ये जो साइट है थोड़ा देख लीजिए, तो इसमें आपको लिंक पेस्ट करना पड़ेगा। मतलब ये लिंक कॉपी करके ऊपर का जो लिंक है कॉपी करके इसके अंदर पेस्ट करना पड़ेगा। उसके बाद ये डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा। तो इधर एक बहुत ही इम्पोर्टेंट पॉइंट आप लोगों को देखना है। बेसिकली जब डाउनलोड आप लोग करोगे तो एम पी फोर इसका बहुत सारा ऑप्शंस भी है। तो देखिए बाकी जितना सारा हाई रेजोल्यूशन का है, जैसे कि 480, 480, 360, 480, 360, तो इसमें कोई, कोई, कोई भी वीडियो में तो इसका अंदर साउंड्स नहीं है, मतलब साउंड्स म्यूटेड है, ओनली इसमें साउंड है क्योंकि इसका अंदर म्यूट का ऑप्शन दिया हुआ नहीं है, तो ये इसमें साउंड है। तो हम इसको आ, क्लिक कर दिया है। क्लिक करने के बाद ये थोड़ा सा एक मिनट हम इसको थोड़ा, हाँ अभी ये डाउनलोड, डाउनलोड हो रहा है। तो ये जब खुलेगा इसको हम राइट क्लिक करके अगर इसको सेव एज करेंगे, तो सेव एज अगर हम लोग करेंगे तो देखिए इसमें एम पी फोर बोल के आ जा रहा है। तो हम टेस्ट का अंदर एम पी फोर ओ मेरे दिल के चैन हम लिख देते हैं, नहीं तो किशोर कुमार लिख देते हैं सॉन्ग, किशोर कुमार सॉन्ग, ये सेव हो गई। इसको अभी क्लोज कर देते हैं। अभी हम लोग चला जाते हैं, ये जो Cubase है, Cubase में हम लोग एक ट्रैक लिया है, जैसे वीडियो ट्रैक हम लोगों को लेना पड़ता है, इसको हम डिलीट रिमूव कर देते हैं। देखिए राइट क्लिक करके ऐड वीडियो ट्रैक इसको लिया है। अभी फाइल में जाके हम लोगों को इंपोर्ट करना है, कौन सा फाइल ना, वीडियो फाइल इंपोर्ट करना है। वीडियो फाइल इंपोर्ट करना है तो इसमें हम लोगों को जाना है टेस्ट का अंदर, तो इसमें किशोर कुमार सॉन्ग इसको ओपन करना है। तो अभी जब हम लोग ओपन किया है तो ऑटोमेटिकली देखिए इसमें वीडियो भी आ गया है।
ऑडियो भी नीचे चल रहा है और उसका साथ साथ आप कोई भी ट्रैक में गाना भी गा सकते हो। जैसे कि हम इसको म्यूट कर देते हैं, इसको छोटा कर देते हैं। तो इसको इसको देख मतलब देखने के लिए आप लोगों को एफ एट प्रेस करना पड़ेगा। जैसे कि एफ एट का मतलब है वीडियो का स्क्रीन खुल जाएगा। तो इसमें आप प्ले करोगे तो ये चलते रहेगा और उसका साथ साथ आप एक इधर नीचे में एक एक मोनो ट्रैक ले लो, ऐड कर लो, मोनो ट्रैक हो गया, इसको नीचे ये कर दो और इसको सॉरी ये स्टीरियो ट्रैक हो गया, इसको मोनो लेना पड़ेगा, ऐड ट्रैक, इसको मोनो करो। मोनो करके ये लेफ्ट साइड मतलब जो जो चैनल में आप लगाओगे तो वो चैनल को सिलेक्ट करो। सिलेक्ट करके जैसे हम हेलो हेलो बोल रहे हैं, इधर सिग्नल आ रहा है, तो हम इसको गाना गा सकते हैं। मतलब ये, ये गाना चला के, जैसे ये चलने से चलेगा, प्ले करने से चलेगा और गाना भी चेंज हो जाएगा, मतलब लिखा भी चेंज हो जाएगा। तो वो लिखा देख के देख के आप इसको कर सकते हो। अभी क्या है, नॉर्मली बहुत सारा लोगों को वीडियो ठीक से आते नहीं है, तो इसीलिए क्विक टाइम प्लेयर लोड करना पड़ेगा। क्विक टाइम प्लेयर लोड करने के बाद आप लोगों को देखना पड़ेगा स्टूडियो के अंदर जाके, स्टूडियो सेटअप में जाके इधर जो वीडियो है, आ, इधर किधर गया, किधर गया, display, record, VST track, audio system, video, ये जो वीडियो प्लेयर है वो video player on screen, on on screen window है। तो क्विक टाइम प्लेयर इंस्टॉल करेगा तो क्विक टाइम आ जाएगा। 64 बिट होना चाहिए, क्योंकि हम लोग अभी Cubase 10 यूज़ कर रहे हैं, Cubase 10 प्रो यूज़ कर रहे हैं, तो इसीलिए 64 बिट चाहिए क्विक टाइम प्लेयर। और 64 बिट होने से इधर आ जाएगा। और जो Cubase 5 यूज़ कर रहे हो तो उसको 32 बिट यूज़ करना चाहिए। तो ये होने से इसका काम बन जाएगा। और एक बात क्वेश्चन किया है, जैसे कि Cubase हम लोग जब इंस्टॉल करते हैं Cubase प्रो को, दो टाइप का Cubase आ जाता है, जैसे कि एक Cubase डीसी आ जाता है और एक Cubase 10.5 आता है, दो टाइप का आता है। तो ये डीसी का मतलब क्या है और Cubase 10.5 का मतलब क्या है, ये थोड़ा सा हम आ, कोशिश कर रहे हैं आप लोगों को पेंट में समझाने के लिए। तो डीसी का मतलब है DC offset, DC off, remove DC offset. तो डीसी ऑफसेट होता क्या है और ये एम्पलीट्यूड का हिसाब से चलते हैं। और नॉर्मल जो Cubase है टेन पॉइंट फाइव, ये तो नॉर्मल है, ये तो आप लोग जानते ही हो। ये भी टेन पॉइंट फाइव है, अगर खोलोगे तो ये भी टेन पॉइंट फाइव है। नॉर्मली इसका अंतर जो है, मतलब ये, ये और ये, इसका दोनों का अंतर जो है, नॉर्मली जब कोई एम्पलीट्यूड होता है, जब कोई साइन वेव बनता है, तो साइन वेव जब बनता है तो ये जो जगह होता है, जैसे कि ये ऊपर का जो जगह होता है, जो जगह में टच करता है, ये जगह, ये जगह, ये ज़ीरो क्रॉसिंग पॉइंट होता है, मतलब हम ऐसे ऐसे करके करते हैं। तो ज़ीरो क्रॉसिंग पॉइंट, तो ज़ीरो क्रॉसिंग पॉइंट से हम ये अगर लाइन टानेंगे तो ये सब डीसी, ये सब डीसी ऑफसेट, मतलब इसमें चिक चक करके साउंड आ जाएगा। मतलब आप लोग इधर से काटोगे तो ये इस जगह पर एम्पली एम्पली जो एम्पलीफिकेशन है वो एम, इसका साउंड आ जाएगा, ठीक है ना। इधर से अगर हम लोग काटेंगे तो ये जो जगह ये त्रिभुज बनता है तो ये त्रिभुज ये जगह पर साउंड कट जाएगा, ठीक से नहीं होगा। तो इसको डीसी ऑफसेट बोलते हैं। नॉर्मली जब कोई Cubase 10.5 डीसी खोल के कोई इंपोर्ट कर देता है, इंपोर्ट करता है तो उसमें वो डीसी ऑफसेट होके ही आते हैं, मतलब डीसी ऑफसेट होके ही कोई ऑडियो इंपोर्ट हो जाता है। मतलब उसका अंदर जो ऑडियो हम लोग यूज़ करते हैं तो उसका अंदर कोई भी डीसी ऑफसेट होता नहीं है और रिमूव हो जाता है। तो यही है इसका मेन अंतर, दोनों का अंदर अंतर है। तो ये हो गया। और बहुत सारा आ, आप लोग बहुत सारा क्वेश्चंस भी किया है, तो जल्दी जल्दी हम क्वेश्चंस को सॉल्व कर देंगे। तो ये बेसिकली ये ट्यूटोरियल जो है बहुत सारा लोग karaoke में गाना गाते हैं और अभी तो इतना ख़राब सिचुएशन चल रहा है कोरोना का वजह से, तो इसीलिए सब लोग घर पे ही हैं। तो उसका हिसाब से वो लोग चाहते हैं यहाँ हम लोग थोड़ा सा ये करें, मतलब गाना भी करे, कुछ थोड़ा karaoke लगा के गाना करे। तो इसीलिए हम इसको बोल दिया है अलग करके आप लोगों को मोबाइल में चलाना नहीं है, इसमें आप लोग इंपोर्ट कर लो, इंपोर्ट करके चला सकते हो, बहुत अच्छा से काम हो जाएगा। और इसका अंदर से आप बहुत कुछ डाल भी सकते हो, मतलब इफ़ेक्ट डाल सकते हो, इफ़ेक्ट डाल के बहुत अच्छा तरीके से काम भी कर सकते हो। नेक्स्ट ट्यूटोरियल में आ रहा है, हम जल्दी आ रहा है। नेक्स्ट ट्यूटोरियल में थोड़ा सा एबल्टन के ऊपर बोलेंगे, थोड़ा सा कॉर्ड स्ट्रक्चर के ऊपर बोलेंगे और कुछ कंपोज करके दिखाएंगे सुर लगा के। जैसे कि हम लोग तो सुर बनाते हैं, सुर बनाने के बाद जब लिरिक्स हम लोगों को मिलता है तो लिरिक्स का हिसाब से सुर सुर को देख के हम लोगों को बहुत कुछ चेंजेस करना पड़ता है। तो वो थोड़ा सा हम लोग बातचीत करेंगे, उसके ऊपर हम लोग थोड़ा कुछ ट्यूटोरियल देखेंगे। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है। Thank you दोस्तों, thank you for watching this video. आप लोग जो लोग हमारा चैनल में नया है थोड़ा सब्सक्राइब कीजिए चैनल और बहुत ढेर सारा शेयर कीजिए। और जितना सारा क्वेश्चंस आप लोगों को क्वेरीज है सब क्वेरी हम हमको थोड़ा सा आ, मतलब चैनल में ही हमको बोलना है, तो उसको लेके हम बैठेंगे, बैठ के हम उसको सॉल्व करेंगे। Thank you दोस्तों, thank you for watching this video.